Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में 26 और 27 जुलाई के एग्जाम रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं उन्हें हम यहाँ सॉल्व करेंगे। So let's start. First question है, हाल ही में जारी इंटरनेट स्पीड रैंकिंग में भारत का कौन सा स्थान है? ऑप्शंस हैं 114, 120, 129 या एक सौ सत्तासी। तो हाल ही में जारी इंटरनेट स्पीड रैंकिंग में भारत का एक सौ उनतीसवां स्थान है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी एक सौ उनतीस सही है। इसमें ये जो भारत को स्थान मिला है ये मोबाइल इंटरनेट स्पीड में मिला है। इसमें आप देख सकते हैं ये है भारत, ये एक सौ उनतीसवें स्थान पर है। और पहले स्थान की बात की जाए तो साउथ कोरिया है जिसकी स्पीड 110 एमबीपीएस है। उसके बाद यूनाइटेड अरब अमीरात है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली शहद परीक्षण प्रयोगशाला की स्थापना किस राज्य में की गई है? ऑप्शंस हैं मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, गुजरात या राजस्थान। तो गुजरात में आनंद जिले में राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड में भारत की पहली शहद प्रयोग परीक्षण प्रयोगशाला स्थापित की गई है। ये प्रयोगशाला F S S A I food safety and standards authority of India के मानदंडों के अनुसार शहद का परीक्षण करेगी। इसमें शहद की शुद्धता, रासायनिक पदार्थों, मिनरल्स और एंटीबॉडी की जांच की जाएगी और इसमें शहद की उच्च गुणवत्ता वाले शहद का निर्यात भी किया जाएगा। गुजरात की बात की जाए तो गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी हैं। गुजरात की राजधानी गांधीनगर है और गुजरात के गवर्नर आचार्य देवव्रत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस देश के साथ डिफेंस लॉजिस्टिक्स शेयरिंग समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस हैं अमेरिका, रूस, चीन या जापान। तो भारत ने रूस के साथ डिफेंस लॉजिस्टिक्स शेयरिंग समझौते पर हस्ताक्षर करने की घोषणा की है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी रूस सही है। इस समझौते के अनुसार ये एक दूसरे के सैन्य ठिकानों और समर्थन सुविधाओं तक सहज पहुंच बना सकता है। और इस घोषणा में इस वर्ष के अंत में होने वाले वार्षिक शिखर सम्मेलन में औपचारिक समझौते पर हस्ताक्षर किए जाने की संभावना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की पहली डबल स्टेक कंटेनर सुरंग का निर्माण किस देश में किया जा रहा है? ऑप्शंस है इंडिया, यूएसए, रशिया या जर्मनी। तो विश्व की पहली डबल स्टेक कंटेनर सुरंग का निर्माण हमारे भारत देश में किया जा रहा है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए सही है। इसका निर्माण हरियाणा में किया जा रहा है और ये इंडियन रेलवे बना रही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कारगिल विजय दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं 24 जुलाई, 25 जुलाई, 26 जुलाई या 27 जुलाई। तो हर वर्ष कारगिल विजय दिवस 26 जुलाई को मनाया जाता है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी सही है। ये युद्ध भारत और पाकिस्तान के बीच 1999 में हुआ था। इस यु, ये युद्ध 60 दिनों तक चला था। इस युद्ध में जो हमारे भारतीय जवान वीरगति को प्राप्त हुए थे, उनके सम्मान में ये दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने 3D printed aircraft engine का परीक्षण किया है? ऑप्शंस हैं अमेरिका, रूस, चीन या जापान। तो रशिया ने पहली बार 3D printing द्वारा बनाए गए गैस टरबाइन इंजन का सफल उड़ान परीक्षण किया है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी रूस सही है। इसमें 3D printing के तकनीक का उपयोग करके एयरक्राफ्ट इंजन बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का दूसरा राष्ट्रीय स्तर का प्लाज्मा बैंक शुरू हुआ है, यह किस राज्य में किया गया है? ऑप्शंस हैं मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु या राजस्थान। तो अभी हाल ही में तमिलनाडु में दो दशमलव तीन चार करोड़ रुपए की लागत से भारत का दूसरा प्लाज्मा बैंक शुरू किया गया है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी तमिलनाडु सही है। इसे Indian Council of Medical Research की मंजूरी से खोला गया है। पहला प्लाज्मा बैंक न्यू दिल्ली में खोला गया था। तमिलनाडु की बात करें तो तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई है। इसके मुख्यमंत्री के पलानीस्वामी हैं और गवर्नर बनवारी लाल पुरोहित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय में नए स्वास्थ्य सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस हैं राजेश भूषण, मित्रभानु गौंटिया, कन्नन वारियर या प्रीति सूदन। तो उन्नीस सौ सत्तासी बैच के बिहार कैडर के आईएएस अधिकारी राजेश भूषण को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय में नए स्वास्थ्य सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए राजेश भूषण सही है। ये पहले स्वास्थ्य मंत्रालय में ओएसडी के पद पर थे। ये अब प्रीति सूदन की जगह लेंगे, जिनका कार्यकाल 31 जुलाई 2020 को ख़त्म हो रहा है। इसमें और दूसरे ऑप्शंस की बात की जाए तो मित्रभानु गोंटिया को हाल ही में ओडिशा राज्य के संगीत नाट्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इन्होंने उड़ीसा राज्य के लोकप्रिय गीत रंगबती की रचना की थी। और कन्नन वारियर की बात की जाए तो अभी हाल ही में Institute of Forest Genetics and Tree Breedings scientist को कोयम्बटूर में नेशनल अवार्ड फॉर एक्सीलेंस से सम्मानित किया गया है।
यह सम्मान उन्हें वानिकी में उत्कृष्ट शोध के लिए प्रदान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस देश की एक मिलियन डॉलर की चिकित्सा सहायता प्रदान की है? ऑप्शंस हैं दक्षिण कोरिया, उत्तर कोरिया, पाकिस्तान या नेपाल। तो भारत ने नॉर्थ कोरिया को लगभग एक मिलियन यूएस डॉलर की चिकित्सा सहायता दी है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी सही है। ये डब्ल्यू एच ओ से प्राप्त एक अनुरोध के अनुसार किया गया है। ये चिकित्सा सहायता नॉर्थ कोरिया में चल रहे एंटी ट्यूबरक्लोसिस प्रोग्राम के लिए है। नॉर्थ कोरिया की बात की जाए तो नॉर्थ कोरिया की राजधानी प्योंगयांग है और नॉर्थ कोरिया के प्रेसिडेंट किम जोंग उन हैं। लास्ट क्वेश्चन है, विश्व आईवीएफ दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं 24 जुलाई, 25 जुलाई, 26 जुलाई या 27 जुलाई। तो हर साल 25 जुलाई को वर्ल्ड आईवीएफ डे मनाया जाता है। तो हर साल 25 जुलाई को वर्ल्ड आईवीएफ डे मनाया जाता है। आईवीएफ का फुल फॉर्म होता है इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। 25 जुलाई 1978 में पहले टेस्ट ट्यूब बेबी का जन्म हुआ था, जिसका नाम था लुइस ब्राउन, और सफलता के लिए 2010 में सन सर एडवर्ड को फिजियोलॉजी और मेडिसिन के नोबेल प्राइज़ से सम्मानित किया गया था। इसलिए इस दिन को वर्ल्ड आईवीएफ डे के रूप में मनाया जाता है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी सही है। तो ये थे आज के important questions. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.